हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के Jamia Entrance Exam 2021 के बारे में बात करने वाले हैं कि 2021 में एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होने के चांसेस कब तक हैं, एप्लीकेशन फॉर्म आने के चांसेस कब तक हैं, एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करें, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सिलेबस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो हम एक एक करके जो है हर टॉपिक्स पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं ताकि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। आपके जितने भी डाउट्स हैं सारे डाउट्स इस वीडियो में कवर हो जाएंगे। सबसे पहले हम एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन की ही बात कर लेते हैं। देखिए, एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए जो बच्चे यूजी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ यूजी कोर्स की, तो यूजी कोर्स की अप्लाई करने वाले जो बच्चे हैं, एक तो वो बच्चे हैं जो अभी बोर्ड भी देंगे और प्लस एंट्रेंस टेस्ट भी देंगे। तो देखिए उनको कैसे प्रिपरेशन करनी है, और एक वो बच्चे हैं जिनको सिर्फ एंट्रेंस टेस्ट देना है, ठीक है। तो दो तरीके के बच्चे हैं। तो आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, आपको प्रिपरेशन टॉपिक वाइज करनी है। सबसे पहले तो आपको अपने कोर्स के सिलेबस की वीडियो देखनी है, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं उसके लिए अलग से वीडियो चाहते हैं आप कि हर सिलेबस की जैसे मैंने वीडियोस बना रखी है कि आप चाहते हैं कि अलग से टॉपिक्स, जैसे मान लीजिए आप चाह रहे हैं मैं बी एल एल बी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करूं, तो बी एल एल बी की अलग से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो बना दी जाए, या फिर एक ही वीडियोस में जो है सारे टॉपिक्स के बारे में बता दिया जाए कि बी एल एल बी के लिए भी है, या फिर दो दो कोर्स की एक साथ बना दी जाए। ये आप लोग कमेंट करके बताएं कि कैसे बनानी है, ठीक है। सेकंड, एंट्रेंस टेस्ट क्रैक करने के लिए आप लोगों को कैसे प्रिपरेशन करनी है, क्या डेली प्रिपरेशन करनी है या फिर जो है आप लोग सिर्फ वीकली प्रिपरेशन करें, या फिर डेली में आप कितने घंटे पढ़ें, ये आप लोग अपने हिसाब से टाइम टेबल बनाना चाहें, या फिर मैं आप लोगों को शेड्यूल बना के दूं कि आप इस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को अगर ये कहेंगे तो इस टॉपिक पे एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी कि आप कैसे प्रिपरेशन करें, क्योंकि जो बच्चे बोर्ड एग्जाम्स दे रहे हैं, देखिए वो डेली तो अभी नहीं कर सकते प्रिपरेशन, क्योंकि उन्हें बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी करनी है। लेकिन जो बच्चे सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं उनको डेली प्रिपरेशन करने का स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए, क्योंकि जो बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं वो अभी वीकेंड पे पढ़ सकते हैं या फिर डेली हाफ एन आवर निकाल के वो वैसे भी पढ़ सकते हैं, तो वो अपने हिसाब से स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। बाकी आप कहेंगे तो मैं एक वीडियोस इस पर कल बना दूंगा ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए कि आप कैसे एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करें, डेली कितना टाइम दें, डे या डेली कैसे पढ़ें। तो इस टॉपिक्स पे जो है कल वीडियो अपलोड हो जाएगी, अगर आप कमेंट कर देंगे तो मैं इस पे कल ही वीडियो अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए कि एंट्रेंस को आपको क्रैक कैसे करना है, ताकि आप फर्स्ट टाइम में ही एंट्रेंस ईजिली क्रैक कर पाएँ, ठीक है। तो मैंने एंट्रेंस एग्जाम्स को लेके आपको बता दिया। और सिलेबस के बारे में बात करूँ, सिलेबस की वीडियो ऑलरेडी अपलोड है।
एलिजिबिलिटी कंडीशन के लेकर जितने भी बच्चों को डाउट्स आते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डाउट्स कमेंट करिए, मैं आप लोगों का रिप्लाई करूंगा। जैसे अभी भी बच्चे ने कमेंट करा था कि अपने मार्क्स कमेंट कर दिए थे, कोई दिक्कत नहीं, आपको जो कमेंट्स करना है आप कमेंट करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करूंगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। डाउट आना, बिल्कुल डाउट ज़रूर आता है बच्चों को कि मेरे इसमें इतने मार्क्स हैं, मेरे इसमें इतने मार्क्स हैं, तब भी आप लोगों को एलिजिबिलिटी कंडीशन देखने के बाद भी काफ़ी बच्चों को डाउट्स आते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको जो डाउट्स आए आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैंने एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन में मैंने आपको बात कर ली है। आइए सेकंड बात करते हैं हम उसके बारे में, एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। अब देखिए एंट्रेंस टेस्ट के बारे में अगर हम बात करें तो एंट्रेंस टेस्ट अभी हम अगर एक्सपेक्ट कर सकें तो जुलाई और अगस्त में एंट्रेंस टेस्ट होने के चांसेस हैं। एंट्रेंस टेस्ट होने के चांसेस कब हैं? जुलाई और अगस्त में। देखिए पिछली बार भी आप देखेंगे कि एंट्रेंस टेस्ट जो है काफ़ी लेट हुए थे, तो अगर ऐसे ही Covid case day by day increase होंगे तो एंट्रेंस टेस्ट तो होने, ऐसा नहीं है कि एंट्रेंस टेस्ट जो है होंगे ही नहीं। देखिए एंट्रेंस टेस्ट क्या होगा, जो भी डेट आएगी एक्सपेक्टेड डेट्स वो बस पोस्टपोन हो सकती है, ऐसा नहीं है कि एंट्रेंस टेस्ट नहीं होंगे, पर डेट पोस्टपोन हो रही है तो इसमें आपको प्लस पॉइंट है कि आपके पास टाइम एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है। जैसे कि अभी स्टार्टिंग में बच्चे बात कर रहे थे कि एंट्रेंस टेस्ट अगर बोर्ड एग्जाम्स के बाद तुरंत हो जाएंगे तो आप प्रिपरेशन कैसे करेंगे इतने कम टाइम्स में, लेकिन अब आपके पास टाइम है, अब आप बोर्ड की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं और एंट्रेंस टेस्ट की भी। और जो बच्चे सिर्फ एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके पास तो बहुत अच्छा खासा टाइम है। अब आप डेली अगर डेली वन एंड आवर भी, वन एंड हाफ आवर भी पढ़ेंगे तो भी आप लोगों के लिए सफिशिएंट है, लेकिन आपको डेली पढ़ना पड़ेगा अगर आपको एंट्रेंस टेस्ट क्रैक करना है तो। ये नहीं कि आप सोचें कि लास्ट में पाँच छः दिन पढ़ लेंगे और एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा, ऐसे नहीं होता। आप मेहनत करेंगे तभी एंट्रेंस टेस्ट निकलेगा, अदरवाइज एंट्रेंस टेस्ट नहीं निकलेगा। ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, मेहनत बहुत ज़रूरी होती है। आप सोचें एंट्रेंस टेस्ट पढ़े नहीं, नहीं निकल जाएगा, ऐसा बहुत रेयर होता है, या तो आप लोगों को अच्छे से आता हो, तो इसलिए आपको रिवीजन अच्छे से करनी पड़ेगी तभी एंट्रेंस टेस्ट निकलेगा। और आपको प्रिपरेशन बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे एंट्रेंस टेस्ट डेफिनेटली निकलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो एंट्रेंस टेस्ट को लेके आपका ये डाउट्स क्लियर हो जाना चाहिए। थर्ड बात करते हैं जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, एप्लीकेशन फॉर्म्स कब आएंगे। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म आने के चांसेस जो मैंने आप लोगों को बताया था कि अप्रैल में है। अब अप्रैल में कब आएंगे, जैसे कि मैं आप लोग कह रहा था कि सेवन टू टेन डेज़ में आने के चांसेस हैं, फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल के बाद कभी भी आ सकते हैं। तो यही सिचुएशन अभी भी है कि फॉर्म्स जो है कभी भी आ सकते हैं, लेकिन चांसेस लग रहे हैं कि नेक्स्ट वीक फॉर्म आ जाने चाहिए। और नेक्स्ट वीक फॉर्म सिर्फ जामिया के नहीं, अदर यूनिवर्सिटीज़ के भी फॉर्म्स आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। अगर हम देखें न्यूज़ आर्टिकल्स रीड करें तो हमें न्यूज़ आर्टिकल्स में यही अपडेट्स मिल रहा है कि end of April, end of week, तो मतलब जो है वीक के लास्ट वीक ऑफ अप्रैल जो है अब फॉर्म आने के ज़्यादातर चांसेस हैं। ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ के एप्लीकेशन फॉर्म्स आ जाएंगे, फिर आप ईजिली फॉर्म फिल कर पाएंगे। फॉर्म फिल कैसे करना है इसके लिए वीडियो अपलोड की जाएगी ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है।
थर्ड पॉइंट आपका ये डाउट्स क्लियर हो गया होगा। सिलेबस को लेके मैंने आपको बता दिया, एलिजिबिलिटी कंडीशन को लेके जिसको भी जो भी डाउट्स हो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं डाउट आपका क्लियर कर दूंगा। ज़रूरत लगेगी उस टॉपिक्स पे अलग से वीडियो बना दी जाएगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल कई बच्चों को डाउट्स आते हैं, बहुत बच्चों को डाउट्स नहीं आते हैं, लेकिन कई बच्चों को जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं उनको बहुत डाउट्स आते हैं। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको जितने भी डाउट्स आएंगे आपको मैं कमेंट्स में क्लियर कर दूंगा। फिर भी इसके अलावा कोई और डाउट्स ज़्यादा ऐसा होगा तो अलग से वीडियो भी बना दी जाएगी ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। जैसे अभी इलेवेंथ क्लास के बच्चे ने एक डाउट्स बोला हुआ है सिलेबस को लेकर, जैसे टेंथ के बच्चे प्रमोट हो गए हैं तो अब इलेवेंथ क्लास का एंट्रेंस टेस्ट का क्या क्राइटेरिया रहेगा, तो उसके लिए भी जो है वीडियो जल्द अपलोड हो जाएगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और लास्ट सिलेबस के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया, आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है ये भी मैंने आप लोगों को एक बार बता दिया। अब मैंने आप लोगों को बता दिया कि वीडियोस आप कैसे चाहते हैं कि एक वीडियोस में आपको लोगों को बता दूं कि आप पर्टिकुलर हर सिलेबस की अलग से वीडियो में बना के कि उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको क्या-क्या पढ़ने चाहिए। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जैसे सिलेबस में यहाँ मैं बात कर लूँ, जैसे मैथ्स में आपको क्या इंपॉर्टेंट्स पढ़ना चाहिए, या एक ही वीडियो बना दूँ जिसमें जो उसका कॉमन सिलेबस है। अगर हम देखें यूजी कोर्स का, ज़्यादातर कोर्सेज़ की बात करें हम, एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस जो है लगभग मिलता जुलता रहता है, थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं, वेरिएशन ज़्यादा नहीं होता है एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस में। अगर आप कहेंगे मैं एक वीडियो बना दूंगा, अगर आप कहेंगे हर की अलग-अलग वीडियो बना दी जाए तो अलग-अलग वीडियो बना दी जाएगी, ठीक है। और कल एक वीडियो जिसमें मैं आप लोगों को ये थोड़ा सा गाइड कर दूं कि आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है या आपको क्या टाइम टेबल्स फॉलो करना चाहिए, तो इस पे वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, उसकी वीडियो कल ही अपलोड हो जाएगी। और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आप अलग-अलग चाहेंगे मैं अलग-अलग बना दूंगा, अगर चाहेंगे एक ही वीडियोस में बना दूँ सारे कोर्सेज का कि उस तरीके से पैटर्न से फॉलो करें तो एक वीडियो बना दी जाएगी, अदरवाइज़ अलग-अलग बना दी जाएगी, ठीक है। और एलिजिबिलिटी कंडीशन के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया, आप डाउट पूछ सकते हैं। सेकंड, आप जो है प्रोस्पेक्टस से भी चेक कर सकते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन कि किसी भी कोर्स की एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है। आपको प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर लेना है, प्रोस्पेक्टस आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी आप Jamia Millia Islamia की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। साइट का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से ये भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो थे आपके डाउट्स, ये सारे डाउट्स अब आप ध्यान रखना है कि आपको सफिशिएंट टाइम मिल गया है। टाइम टेबल बना लीजिए, अपना शेड्यूल बना लीजिए और उसी हिसाब से एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करना शुरू कर दें, ठीक है। उसके अलावा आप लोग कोई और डाउट्स आए किसी भी टॉपिक्स पे तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे वीडियो बना दी जाएगी। अगर उस कमेंट पे आपका रिप्लाई पे क्लियर हो जाएगा डाउट्स कि इस टॉपिक पे आपने जैसे किसी एलिजिबिलिटी कंडीशन को लेकर आपने किया क्या मैं एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, तो आप अपने कंडीशन बता देंगे कि मेरे ये ये मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल है, मैं उसी में आंसर दे दूंगा। अगर ये डाउट ज़्यादातर बच्चों का होगा तो मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। Thank you.